तो अब हम आ गए हैं आपको ये दिखाने कि आखिर इसका इस्तेमाल कैसे होता है, वो हम आपको दिखाएंगे और कितनी ऊंचाई तक ये उड़ पाएगा, क्योंकि indian army जब इसका इस्तेमाल करती है तो वो कैसे इसका इस्तेमाल करती होगी। सहजीत इस वक्त मेरे साथ हैं, वो आपको इसको उड़ा के दिखाएंगे। सहजीत, इसे चलाइएगा जरा और दिखाइएगा कि आखिर ये कैसे काम करता है और कैसे ये उड़ सकता है। अब बस इसकी शुरुआत होने जा रही है, ये चलेगा और उसके बाद धीरे-धीरे ये आसमान में उड़ेगा, क्योंकि यही वो ड्रोन है जब ये चलता है तो आसमान में जाता है और दुश्मन को टारगेट भी करता है, साथ ही साथ इस ड्रोन में हथियार भी रख के ले जाए जा सकते हैं। आप देखिएगा किस तरीके से इसकी शुरुआत हो चुकी है उड़ने की और ये आसमान में है, इसमें कैमरा भी लगा हुआ है कि दुश्मन को ये देख सकता है, उसके बाद वहाँ से उसे टारगेट कर सकता है, जिसकी तस्वीर इस वक्त Shreshth Bharat आपको दिखा रहा है। इसका इस्तेमाल किया जाता है indian army की तरफ से। हालांकि अभी सहजीत है, सहजीत की निगरानी में ये हम आपको दिखा रहे हैं कि कैसे इसका इस्तेमाल किया जाता है, कितनी ऊंचाई पर ये है। हालांकि इससे और ऊंचा ये उड़ सकता है, लेकिन हमारा कैमरा जहाँ तक जा रहा है वहाँ तक हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि हाँ, ये कितनी ऊंचाई पर उड़ सकता है और इसका इस्तेमाल किस तरीके से किया जाता है। क्योंकि बॉर्डर एरिया में ऐसे ड्रोन्स को आप अक्सर देखते होंगे, जब दुश्मन की तरफ से कोई ड्रोन आता है तो उसे नष्ट करने के लिए कहीं ना कहीं इसका इस्तेमाल किया जाता है। उसका पता लगाने के लिए भी indian army इस ड्रोन का इस्तेमाल करती है और ड्रोन का चलन कहीं ना कहीं बढ़ा है बॉर्डर एरिया पर, खासतौर पर जम्मू कश्मीर में, खासतौर पर पंजाब के बॉर्डर एरिया पर, क्योंकि हम देखते हैं कि कैसे नशीले पदार्थ को भी ड्रोन के जरिए भेजने की कोशिश दुश्मन देश करता है, लेकिन उसके जवाब में कैसे indian army काम करती है वो ये ड्रोन के जरिए आपको दिख रहा है कि कैसे ये ड्रोन दूर तक जा सकता है। कैमरा इसमें लगा हुआ है और अब ये ड्रोन वापस आ रहा है, जिसकी तस्वीर हम दिखा रहे हैं। हालांकि ये जो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, सहजीत इसको चला रहे हैं और सहजीत इसको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे ये चल रहा है। सहजीत, बताइएगा जरा कि कैसे आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं और कितनी ऊंचाई तक ही जा सकता है।
तो आ, सर ये हमने जो अभी बनाया है आर्मी के हिसाब से, तो ये 100 मीटर की हाइट तक जा सकता है। तो 100 मीटर की हाइट पे मतलब बिल्कुल आ, उसके बाद ये मतलब ऐसा है कि आवाज़ नहीं आती है, उससे पहले ही मतलब 50 मीटर पे आवाज़ इसकी बिल्कुल बंद हो जाती है। तो और उसके बाद क्या है कि जूम फीचर्स भी होते हैं इसमें, तो आप दुश्मन के ऊपर नज़र भी रख सकते हैं, प्लस रेकी करनी है तो रेकी भी हो जाती है इससे बहुत ही आसानी से। और ये एक के जी का पेलोड भी उठा सकता है, तो हम इसके साथ कुछ पेलोड है या फिर जैसे दवाइयाँ हो गई या कुछ भी आर्मी का कुछ सामान है, जैसे छोटे मोटे बॉम्ब्स हो गए, गन्स हो गई, तो वो सारे ये लेके जाया जा सकता है इसकी मदद से।
ठीक है, तो सहजीत बता रहे हैं कि आवाज़ बिल्कुल भी नहीं करेगा और दुश्मन को पता भी नहीं लगेगा कि ये ड्रोन किस तरीके से उसको देख रहा है और उसको टारगेट कर रहा है। यही खूबी है इस ड्रोन की, जिस ड्रोन को हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं और बता रहे हैं कि इस ड्रोन की आखिर खासियत क्या है, क्योंकि दुश्मन को जवाब जिस तरीके से ये ड्रोन देता है वो काबिले तारीफ है, जो सहजीत ने हमें बताया है और जिसकी तस्वीर श्रेष्ठ भारत आपको दिखाने की कोशिश कर रहा है और बताने की कोशिश कर रहा है कि आखिर कैसे ये काम करता है। कैमरा पर्सन कुलवंत के साथ मैं हर्ष भारद्वाज, श्रेष्ठ भारत के लिए।